रोज़गार सबको है लेकिन उतने में सबका काम नहीं चल पाता, इसलिए थोड़ा ज़्यादा के लिए सभी आदमी भागते हैं।
ग्रेजुएशन पास है हम, लेकिन कोई नौकरी नहीं मिल रही।
लग जाए मेरा जॉब वहाँ पे, कमाऊँ, मेरा भी जो भी है समस्या दूर हो जाए।
यहाँ पे कभी काम कम होता है, कभी ज़्यादा होता है, तो वहाँ तो एकदम जो भी है फिक्स है, जो भी पैसा है उसका।
ये लखनऊ का आईटीआई है। यहाँ पर इसराइल में तमाम नौकरियों के लिए भर्ती का काम चल रहा है। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि वो आपको दिखाएं यहाँ का आईटीआई का नज़ारा। आप देख सकते हैं कई सारे लोग यहाँ पे पंक्ति में नीचे बैठे हुए हैं और इनको बाद में जाके पंजीकरण हॉल में जाकर कुछ और दस्तावेज़ भरवाए जाएंगे। आइए हम लोगों से बात करते हैं। तो आपने कौन से उसके लिए भरा है फॉर्म?
टाइल्स मेसन के लिए।
और कौन-कौन सी मतलब नौकरियों के लिए यहाँ पे भर्ती हो रही है?
यहाँ टाइल्स मेसन है, स्टील फिक्सर है, स्टील बेंडर है और प्लास्टर है। यहाँ पर वेतन एक लाख सैंतीस हज़ार कुछ रुपए है, ऐसे करके मतलब एक लाख अड़तीस हज़ार के आसपास है।
लेकिन इसराइल और गज़ा के बीच में जो आ, मतलब युद्ध चल रहा है उसके मद्देनज़र आप लोग वहाँ जा रहे हैं, तो आप लोगों के परिवार वाले उसको लेके क्या चिंतित हैं या नहीं है?
वो तो हर आदमी चिंतित है, लेकिन पैसा की ज़रूरत है, इसलिए सभी जा रहे हैं यहाँ से।
नहीं तो क्यों बाराबंकी में जहाँ आप रहते हैं वहाँ आपके लिए रोज़गार के अवसर नहीं है क्या?
रोज़गार सबको है लेकिन उतने में सबका काम नहीं चल पाता, इसलिए थोड़ा ज़्यादा के लिए सभी आदमी भागते हैं। जो एक लाख सैंतीस अड़तीस हज़ार सैलरी है उसके लिए आदमी जा रहा है।
आप कौन से पद के लिए अप्लाई करने के लिए आए हैं, किस रोल के लिए?
मैं मेसन से हूँ सर।
मेसन।
मेसन।
अच्छा अच्छा, और कौन कौन से पदों का इश्तेहार निकला है?
इसमें तो शटरिंग का है, मेसन का है, स्टील मोल्डर का है और भी है।
तो आप गोरखपुर में क्या काम करते हैं?
गोरखपुर में सर ये <clears throat> यही मेसन का काम करता था, जोड़ाई चुनाई वगैरह का।
और वहाँ पे कितना कमाई हो जाती थी आपकी?
कमाई क्या है, वही अट्ठारह हज़ार बीस हज़ार है बस।
आपकी उम्मीद कितनी बंधी हुई है इससे कि आप कितना चाहते हैं कि आपको ये नौकरी मिले, आप जाएं वहाँ काम करें?
मेरे को तो बहुत श्रद्धा है कि मतलब जाऊँ मैं, लग जाए मेरा जॉब वहाँ पे, कमाऊँ, मेरा भी जो भी है समस्या दूर हो जाए।
तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे काम चल रहा है, लोगों को एक एक करके अंदर जाने दिया जा रहा है, उनके कागजात के साथ साथ उनका आधार कार्ड। और क्या पासपोर्ट आप लोगों को पहले से होना चाहिए या बनवाएगी सरकार?
पासपोर्ट पहले से जिनका बना है उनका बना है, नहीं तो सरकार नहीं बनवाएगी, खुद बनाना पड़ेगा।
क्या काम करते हैं बहराइच के अंदर और वहाँ जाके क्या काम करना चाहते हैं इसराइल में?
कुछ नहीं कर रहे हैं बाबा, खेती कर रहे थे, बाबा जी की जो गाय है पशु वो सब चर जा रही है। यहाँ क्या बेरोजगारी है केवल। मैं
चर जा रही है मतलब खेत में चर जा रही है?
हाँ, खेत में छुट्टा सांड वगैरह सब, जब से बाबा जी आए हैं तब से तो ख...
खेत नहीं हो रहा है। हाँ तब से यही सब है कि बेरोज़गारी है, ग्रेजुएशन पास है हम, ग्रेजुएशन है, लेकिन कोई नौकरी नहीं मिल रही।
ग्रेजुएशन पास। अच्छा अच्छा। आपको लगता है कि आपका सिलेक्शन होगा क्योंकि मतलब वहाँ पे युद्ध चल रहा है, हालांकि वैकेंसी निकली है, लेकिन आपको कितनी उम्मीद है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा इसके अंदर?
अब इसके आगे तो नहीं पता कि इलेक्शन हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, कैसे निकाल दिया जाएगा। हाँ।
तो अच्छा, यहाँ पे जैसे कि कतार लग रही है, लोग खड़े हुए हैं लाइन से, उसके बाद क्या होगा? अंदर जाएंगे फिर क्या होगा?
अंदर बायोमेट्रिक होगा, उसके बाद रजिस्ट्रेशन होता होगा, उसके बाद ट्रेनिंग होगा।
जी मैं बिजनौर से हूँ।
आपने अप्लाई कर दिया?
जी इंटरव्यू हो गया हमारा।
अच्छा, तो अंदर क्या प्रक्रिया थी? आपने पहले आप लोग यहाँ कतार लगा के बैठे हुए थे, फिर उसके बाद क्या हुआ?
वहाँ पे प्रोड्यूसर हुआ अंदर फार्म भरा गया उसके बाद पे फिर वहाँ पे रियल में काम करवाया गया।
क्या काम करवाया आपसे?
स्टील बेल्ट स्टील मेकर का हमारी ट्रेड थी उसी से हम से काम कराया गया।
अच्छा, तो आपने क्या कुछ स्टील वेल्डिंग या कुछ किया?
हाँ जाल बांधा हमने।
जाल बांधा और फिर उसमें पास हो गए आप?
जी। अभी ये पास फेल का कोई पता नहीं सर।
अच्छा
बता रहे हैं कि मैसेज आएगा या फ़ोन आएगा आपके पास।
अच्छा अच्छा, तो क्या उसमें इंटरव्यू भी होता है?
नहीं यही था इंटरव्यू बस।
मतलब प्रैक्टिकल करा के देखते?
हाँ प्रैक्टिकल कराया जो वहाँ से टीम आई हुई है इसराइल से।
अच्छा अच्छा अच्छा, इसराइल के लोग आए हुए हैं।
इसराइल के लोग आए हुए हैं वही करा रहे हैं।
अच्छा, आप भी जाना चाहते हैं इसराइल?
जी बिल्कुल जाना चाहते हैं।
अच्छा, यहाँ क्या काम करते हैं?
यहाँ हमारा फर्नीचर काम है, विश्वकर्मा है, अपना कारपेंटर काम है हमारा। भी आए हैं तो समझेंगे उसको, जानेंगे, उसके बाद ही डिसीजन लेंगे अपना जो भी है।
अच्छा, तो आप कारपेंट्री करने के लिए वहाँ जाना
जी जी, कारपेंटर काम है ही हमारा और उसी के लिए जाना चाहते हैं।
क्यों जाना ज़रूरी समझते हैं? यहाँ पे कारपेंट्री करके आपका काम नहीं चल रहा है क्या?
चल रहा है, पर वहाँ की योजना के हिसाब से हमें कुछ ज़्यादा थोड़ा बेनिफिट लग रहा है और उसके बाद यहाँ पे कभी काम कम होता है, कभी ज़्यादा होता है, तो वहाँ तो एकदम जो भी है फिक्स है, जो भी पैसा है उसका।
देख रहे हैं आप कि कई लोगों को कतार में यहाँ पे बिठाया गया है और उसके बाद एक एक करके इनको अंदर भेजा जाएगा। लेकिन हमने कई लोगों से पूछा तो जाहिर सी बात है जो वेतन उनको और जिस तरीके के रोज़गार से वो अपने ज़िलों में, ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश के ज़िलों में कमाते हैं, उनको उम्मीद है कि उससे कई गुना ज़्यादा वो इसराइल में जाकर ये जो काम वो यहाँ करते हैं, प्लास्टर का, वेल्डिंग का, तमाम तरीके के जो जॉब्स होते हैं, उसको वहाँ करने से उनको ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा।
लेबरों पे काम करती हूँ, इसलिए मैं आई हूँ, मेरे सर आए हैं, यूनियन से हैं हम लोग, टीयूसीसी से। तो हम लोग भी जानकारी लेने के लिए आए हैं कि कैसे पंजीकरण हो रहा है, वैध तरीके से लोग जा रहे हैं या फिर बैकडोर से जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, गवर्नमेंट किस तरह से लोगों को भेज रही है, क्या वहाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
लेबर यूनियंस को भी दिलचस्पी है कि कैसे जा रहे हैं।
मुझे इसलिए अच्छा लग रहा है कि लोग बाहर जा रहे हैं, कमा के लाएंगे, लेकिन वहाँ अभी भी जो जहाँ भेजा जा रहा है वहाँ पे कितना सिक्योर रहेंगे, इनकी इनकी जो सोशल सिक्योरिटी वहाँ पे कैसे गवर्नमेंट तय करती है। तो क्योंकि सुरक्षित होना भी हमारा देश के जो है लेबर सुरक्षित भी वहाँ रहें और पैसा भी कमा के देश को, को लाएं।
यहाँ पे एक अधिकारी भी शायद मौजूद हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे किन किन पोजीशंस के लिए यहाँ पे भर्ती की जा रही है?
ये भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो इसराइल से एमओयू हुआ है उसके तहत दस हज़ार लोगों को भर्ती किया जाना है, जो तिरसठ महीने के लिए एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ छः रुपये पे भर्ती किया जाना है।
अच्छा, और ये भर्ती जो चल रही है यहाँ पे कितने दिन तक चलेगी?
ये तीस तारीख तक चलेगी।
अच्छा, और अभी तक कितने लोग आए हैं आपके अंदाज़न अनुमानित? मतलब रोज़ मैं देख रहा हूँ आज भी काफ़ी भीड़ है, तो कितना आंकड़ा आप बता सकते हैं कि अभी तक लोगों ने यहाँ पे?
तेईस तारीख को लगभग छः सौ बच्चे आए थे, जिसमें से लगभग चार सौ का सिलेक्शन हुआ है और चौबीस तारीख को आठ सौ पचास बच्चे आए, जिसमें छः सौ का सिलेक्शन हुआ है। आज लगभग जो है बारह तेरह सौ बच्चे आए हैं। लगभग मुझे लगता है कि कल और परसों के रेशियो के हिसाब से आठ से नौ सौ के बीच में सिलेक्शन होने की संभावना है।
और आपको क्या लगता है कि काफ़ी रिस्पांस अच्छा है इसको लेके यहाँ पे?
एक्चुअल में क्या है कि जो इसके पहले भी लोग जाते थे विदेशों में, लेकिन ये है कि उसमें क्या होता था कि उनके साथ ठगी वगैरह हो जाती थी। चूँकि इस बार सरकार के द्वारा भेजा जा रहा है, इसलिए लोगों को थोड़ा सा विश्वास है कि हमारे साथ कोई चीटिंग नहीं होगी, इस तरीके की नहीं होगी, इसलिए बच्चे वो जाने के लिए ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं।
अच्छा, और ये मतलब कौन सी उम्र से लेके कौन सी उम्र तक के लोग जा रहे हैं?
इसमें एज का कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है, मतलब चालीस साल तक के एज के, अट्ठारह से चालीस के बीच में। और इसमें कोई एजुकेशन का कोई वो नहीं है, बस खाली बोलचाल में थोड़ा सा थोड़ी मोड़ी अंग्रेजी चाहिए, जैसे यस नो गुड, और कोई क्वालिफिकेशन का कोई बाउंडेशन नहीं, कक्षा पाँच पास हो, कक्षा आठ पास हो, ऐसा कोई क्वालिफिकेशन का कोई बाउंडेशन नहीं है इसमें।
अच्छा, इसमें क्या कोई इंश्योरेंस का भी प्रावधान है? क्योंकि ये लोग एक ऐसे एरिया में जा रहे हैं जहाँ पे इसराइल और गाज़ा का की जंग चल रही है, वहाँ पे इसराइल में रॉकेट्स फायर होते हैं कई बार।
हाँ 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 तो वो हाँ इनके लिए इंश्योरेंस जो है सरकार कराएगी।
हाँ, अच्छा, ऐसे कई सारे लोग हैं जैसा हमने बताया कि वो यहाँ पे मौजूद हैं। लोगों की जो तादाद है वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करने की वो बढ़ती जा रही है और कुछ मतलब लेबर यूनियन से भी लोग आए हैं यहाँ पे, वो जानना चाहते हैं कि किस तरीके से ये पूरी प्रक्रिया की जा रही है, क्या इसमें सभी चीज़ों का जो लेबर्स के हितों का ध्यान है वो रखा जा रहा है कि नहीं। लखनऊ से रमेश वर्मा के साथ अनंत झणाणें।